नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं TV24। आइए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर। खबर लखनऊ से है, जहां उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष सतीश महाना ने क्षेत्रवार शुरू हुए संवाद कार्यक्रम में रुहेलखंड क्षेत्र से जुड़े विधायकों से कहा कि पर्यावरण जैसे विषय पर चर्चा होने से देश में यूपी विधानसभा का मान और बढ़ेगा। पिछले कुछ दशकों में विधायिका को बेहद कमजोर दिखाने का काम किया गया है, जबकि यह लोकतंत्र का सबसे मजबूत स्तंभ है। लाखों लोगों को संतुष्ट करने का काम एक विधायक ही करता है और जनता के बीच एक विधायक का काम कभी खत्म नहीं होता। एक विधायक को अपने क्षेत्र के काम के लिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए। जनता को उसके काम की नहीं बल्कि काम के प्रयास की गारंटी देनी चाहिए। साथ ही उन्होंने सभी विधायकों को सलाह देते हुए कहा कि विधायक अपने वरिष्ठ सदस्यों से सीखने का काम करें, चाहे वे सत्ता पक्ष के हों अथवा विपक्ष के वरिष्ठ विधायक हों। वहीं इस मौके पर वन राज्य मंत्री डॉक्टर अरुण कुमार ने विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना की सराहना करते हुए कहा कि इस तरह के आयोजनों से विधायकों को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। हमने जब पहली बार विधानसभा में कदम रखा था तब भी महाना जी से सीखता था और आज भी सीख रहा है। इस संवाद कार्यक्रम में उपस्थित सभी 26 सदस्यों समेत अन्य विधायकों ने भी अपने विचार और सुझावों को रखा। रामनगरी अयोध्या में 500 वर्षों के उपरांत 22 जनवरी को श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजमान होंगे, तो यहां आने वाले पर्यटकों की संख्या में और वृद्धि होगी। इसे देखते हुए योगी सरकार के विजन के अनुरूप अयोध्या को अध्यात्म के साथ पर्यटन के बड़े केंद्र के तौर पर भी वैश्विक मानचित्र पर नई पहचान मिल रही है। सीएम योगी ने जहां अयोध्या को सुंदरतम नगरी बनाने की परिकल्पना को हकीकत की शक्ल देना शुरू कर दिया है, वहीं इस नगरी को निहारने दुनिया भर से आने वाले पर्यटकों व श्रद्धालुओं की हर सुख सुविधा को ध्यान में रखकर संसाधनों के सतत विकास की प्रक्रिया जारी है। योगी सरकार की heritage village theme home stay योजना के जरिए देश दुनिया में मेहमान ग्रामीण परिवेश में अवधि ठाट से रूबरू होंगे, तो वहीं यहाँ की प्रसिद्ध मेहमान नवाजी, रहन सहन व खान पान का भी लुत्फ उठाने का उन्हें अवसर मिलेगा। यह योजना लकड़ी और कोयले की धीमी आंच पर सेकी गई रोटी, बैलगाड़ी की सवारी समेत ग्रामीण परिवेश और सुविधा संपन्न रिहायशी अवस्थापना का मिला जुला ताना बाना है, जो वर्तमान सुख सुविधा युक्त जीवन शैली के संसाधनों के साथ ही सुकूनमय पारंपरिक जीवन शैली की अनुभूति का मार्ग भी प्रशस्त करती है। 22 जनवरी को श्री राम प्राण प्रतिष्ठा को लेकर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में देश विदेश से बड़ी बड़ी हस्तियों को बुलाया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विपक्षी पार्टियों में सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे जैसी बड़ी हस्तियों को निमंत्रण भेजा जा चुका है, जिसको लेकर आज केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर ने tv24 network से बात करते हुए बताया कि 22 जनवरी हमारे लिए और सभी देशवासियों के लिए बड़े गर्व की बात है।
हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि 22 जनवरी को सभी लोग अपने अपने घरों पर रहकर दिवाली की तरह घरों में दीपक जलाकर इस दिन को खुशियों में तब्दील करें। कांग्रेस केवल ख्यालों में काम करती आ रही है और उनकी सरकार में हमेशा भ्रष्टाचार रहा है, जो अब जनता जान चुकी है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के सहयोग करती आ रही है और आगे भी करेगी। भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार तिहत्तर प्लस सीटें जीती थी, लेकिन इस बार 80 में से 80 सीट जीतकर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है।
22 जनवरी को राम, श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, जिसको लेकर आज हमारे साथ उस पर बात करने के लिए केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर जी, उनसे साफ तौर बात करेंगे और कितना हर्ष और उल्लास है। मंत्री जी, आपका टीवी ट्वेंटी फोर पे स्वागत है।
धन्यवाद।
22 जनवरी को श्री राम प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, स्थापना है, कैसा लगता है?
देखिए, पूरे देश में ही नहीं, पूरी दुनिया में भगवान श्री राम जी के जन्मस्थली पर और मंदिर भव्य बनने पर जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम 22 जनवरी को फिक्स किया गया है, तो इसकी चर्चा पूरी दुनिया में है और पूरे देश के अंदर भी जनता और जहाँ जहाँ भगवान राम को मानने वाले लोग हैं, वो भी सब हर्षो उत्साह उत्साहित हैं। इसके अलावा जो है जो दूसरे लोग भी हैं, उनकी नज़र भी जो है इस तरफ है कि भगवान श्री राम का मंदिर की स्थापना हो चुकी है और प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होगा। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये साफ तौर पे बोला है कि किसी को भी 22 जनवरी को अयोध्या नहीं आना है। बाहर से बाहर से लोग राम राज्य लाने के लिए, स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत बनाने के लिए, आत्मनिर्भर और विकसित भारत बनाने के लिए, भगवान श्री राम का राम राज्य स्थापित करने के लिए स्वच्छता अभियान अपने अपने मोहल्ले, अपने अपने गांव में चलाने का काम करें। इसके अलावा शाम को दीपावली मनाने का काम करें। एक दिया देश के विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत, स्वच्छ और स्वस्थ भारत के नाम जलाने का काम करें। तो इस तरह की एक दीपावली का कार्यक्रम भी उस दिन होगा।
विपक्ष को भी निमंत्रण गया है, सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे ऐसे बड़े नेताओं को गया, लेकिन वो इस पे राजनीति की बात आ रही कि हम वहाँ पर बाद में जाएंगे, 22 जनवरी को नहीं जाएंगे, इसको किस प्रकार से देखते हैं?
देखिए, अभी तक तो लोग निमंत्रण मांग रहे थे और जब निमंत्रण चला गया, आमंत्रण चला गया, तब उस पर वो राजनीति वही लोग कर रहे हैं। तो भगवान राम का दरबार खुला है, किसी को कहने का ना रहे मुझे बुलाया नहीं गया।
पहले आमंत्रण की बात कर रहे थे, जब आमंत्रण गया तो अब इस तरह की बातें कर रहे हैं। जब मर्जी आए तब जाए, लेकिन जो भगवान श्री राम का मंदिर की स्थापना हो रही है, इसमें तकलीफ कांग्रेस को भी और विपक्ष को भी हो रही है, क्योंकि वो वोटों की राजनीति करते हैं, इसलिए जानबूझ करके उस दिन जाना नहीं चाहते।
कांग्रेस का जो जो आज का यात्रा का जो समापन है उसको किस प्रकार से देखते हैं, जिसमें कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष से लेकर बड़े नेता होंगे?
देखिए, कांग्रेस हमेशा अन्याय करती चली आई, लोगों के साथ जुल्म करती आई, विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत बनाने का प्रयास नहीं किया। देश की आज़ादी के आंदोलन में जो हमारे देश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी जिन्होंने अपनी शहादत दी, उनका जो उद्देश्य पूरा होना चाहिए था, मेक इन इंडिया का, भारत बनाने का और एक विकसित आत्मनिर्भर भारत बनाने का, स्वच्छ और स्वस्थ भारत बनाने का, वो कोई काम कांग्रेस ने करने का काम नहीं किया। और खुद अन्याय करने की बात करना, गलत तरीके से बोलना, राहुल गांधी जी कास्ट के आधार पे लोगों को बोलना, किसी कास्ट को बुरा भला कहना, ये सारी चीज़ें अन्याय करने का बात खुद करते हैं कांग्रेस। उनकी यात्रा कहीं से कहीं तक जा रही हो, वो कहीं भी पर भी समापन हो, लेकिन राहुल गांधी के नेतृत्व में जो भी यात्रा होती है उसका फायदा एनडीए को मिलता है, भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन को मिलता है और मोदी जी को उसका लाभ मिलता है।
तो ये थे हमारे साथ केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर जी, जिनका साफ तौर पे कहना कि 22 जनवरी को श्री राम प्राण प्रतिष्ठा में सबको जाना चाहिए, सबको स्वागत करना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट हरीश के साथ Pawan Kumar, TV24 network, Lucknow.
Bharatiya Janata Party में पूर्व में रहे मंत्री और पूर्व सांसद हरिनारायण राजभर ने प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा का स्वागत करते हुए खुशी जाहिर की और कहा कि 2018 में हमने भी केंद्र सरकार से राम मंदिर के लिए अपील की थी। आज हमारे लिए बहुत खुशी की बात है कि विश्वविख्यात मंदिर बन रहा है। इसके साथ ही पूर्व सांसद हरिनारायण राजभर ने 2024 के इलेक्शन में सीट बंटवारे को लेकर यह भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी में दल बदलने वाले नेता Omprakash Rajbhar के ऊपर अब मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन उन्होंने इशारों में यह जरूर जाहिर कर दिया कि अगर बीजेपी उन्हें लोकसभा चुनाव में मऊ की घोसी सीट से टिकट देती है तो जरूर हार का सामना करना पड़ सकता है।
2024 का लोकसभा चुनाव नज़दीक है, ऐसे में आ, सभी पार्टियां अपने अपने दावे करती है, लेकिन आज हम ऐसे शख्स से बात करेंगे जो भारतीय जनता पार्टी में मंत्री रहे, सांसद रहे, मऊ से और दिग्गज नेता भी माने जाते हैं। इसके पहले कई चुनाव हुए, उसमें स्टार प्रचारक की भी भूमिका निभाई। आज हमारे साथ बात करने के लिए हरिनारायण राजभर जी हैं, पूर्व सांसद हैं और बीजेपी के दिग्गज नेता हैं। हरिनारायण राजभर जी, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
जी,
2024 का लोकसभा चुनाव नज़दीक है, क्या कयास लगाया जाए, क्योंकि 22 जनवरी को श्री राम प्राण प्रतिष्ठा का भी कार्यक्रम है, श्री राम अपने घर पे आ रहे हैं, किस प्रकार से देखते हैं दोनों को?
यह तो बड़ी खुशी की बात है कि 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा और प्रधानमंत्री जी के उद्घाटन का अवसर प्राप्त हुआ है, जबकि मैं 2018 में अयोध्या के डीएम को यह पत्र लिखा था और सरकार से मांग किया था कि ये अयोध्या में रामचंद्र जी तिरपाल के मंदिर में स्थापित हैं, तो क्यों न इनको प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत इनको एक आवास मुहैया किया जाए, क्योंकि इनका जो मंदिर या आवास का जो जगह है श्री रामचंद्र जी का, वो सुप्रीम कोर्ट के लफड़े में लटका हुआ है। और जबकि किसी भी मूर्ति का प्राण प्रतिष्ठा हो जाता है तो उसमें आत्मा का वास हो जाता है। इसी उद्देश्य को लेकर के मैं भारत सरकार से मांग किया कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत 2018 में वे श्री रामचंद्र जी सबसे इस देश में भूमिहीन हैं, इनको रहने तक का घर नहीं है, तो क्यों न इनको प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत एक आवास और छत मुहैया करा दिया जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पूरे भारत के उन सारे लोगों को आवास दिया जा रहा है जो भूमिहीन है, गरीब हैं। तो हमको तो सबसे अधिक खुशी है इस दुनिया में कि जिसके लिए मैं आवास का मांग किया था, आज उसका भव्य विश्व स्तरीय एक मंदिर बन रहा है और 22 तारीख को उनका प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है और एक जिसकी मानी 500 वर्ष से इसके लिए संघर्ष चल रहा था, अब वह सपना वह कार्य पूरा हो रहा है।
24 का लोकसभा चुनाव नज़दीक है, क्या इसका असर राम मंदिर के उद्घाटन को लेके क्या भारतीय जनता पार्टी को फायदा मिलेगा?
देखिए भाई, ये तो ये हिंदू परंपरा को मानने वाले सारे पार्टियों में है, मगर यह क्लियर है कि 2024 में नरेंद्र मोदी भारी बहुमत से प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। अभी इनका इस देश के अंदर कोई विकल्प दिखाई नहीं दे रहा है। और भाई ये जो राम के भक्त हैं और श्री प्रधानमंत्री जी राम मंदिर बनवान बनवाए हैं तो ज़रूर उसका लाभ तो प्रधानमंत्री जी को मिलेगा ही।
बड़ी बड़ी बातें करने वाले अन्य पार्टियों में गए, 24 के लोकसभा चुनाव में दावेदारी भी कर रहे हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा बड़ा नाम Omprakash Rajbhar जी का आता है। क्या Omprakash Rajbhar को यदि टिकट मिलता है मऊ से, क्योंकि दावेदारी वहीं से सुनाई दे रहा है कि दावेदारी वहां से करेंगे, क्या फायदा मिलेगा उस टिकट से Omprakash Rajbhar को या अन्य पार्टी को फायदा मिलेगा, क्योंकि जिस प्रकार से हम छवि की बात करें।
अब देखिए, Omprakash Rajbhar जैसे व्यक्ति की मैं बात करना पसंद नहीं करता हूँ। हम बात उसकी करते हैं जो कुछ क्षमता रखता हो, जो जो जनता में भी कुछ नहीं है। अब भारतीय जनता पार्टी से उनका समझौता है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग इसको समझेंगे, करेंगे। मैं Omprakash Rajbhar के बारे में कुछ नहीं कर सकता जी।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व सांसद एवं पूर्व मंत्री हरिनारायण राजभर जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि 22 जनवरी प्राण प्रतिष्ठा एक हर्ष और उल्लास देशवासियों की खुशी मनाने का कार्यक्रम है और हमारे जो प्रभु हैं, हमारे भगवान हैं, वो अपने घर में विराजमान होने जा रहे हैं और इसी को लेकर 2024 में इसका आ, जो फ़ायदा होगा वो भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरीके से मिलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट हरीश के साथ पवन कुमार, tv24 network, Lucknow.
खबर सुल्तानपुर से है, जहां अधिवक्ताओं की हड़ताल के चलते राहुल गांधी के मामले में शनिवार को होने वाली सुनवाई टल गई। आज mpmlacourt में राहुल गांधी की पेशी होनी थी, जिसे अब कोर्ट की तरफ से 18 जनवरी तक के लिए टाल दिया गया है। आपको बता दें कि 5 वर्ष पूर्व कर्नाटक चुनाव के दौरान तत्कालीन भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ राहुल गांधी ने आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, जिसके लिए भाजपा नेता विजय मिश्रा ने mpmlacourt में याचिका दायर की थी। उत्तर प्रदेश के कारागार एवं होमगार्ड राज्य मंत्री धर्मवीर प्रजापति ने आज लखनऊ जिला जेल में बंदियों को कंबल, गर्म इनर एवं हनुमान चालीसा व सुंदरकांड की पुस्तक वितरित की। साथ ही कारागार मंत्री ने बंदियों से संवाद के दौरान कहा कि जेलों में लघु, मध्यम और कुटीर उद्योगों के अंतर्गत बहुत से कार्य होते हैं, जिसके लिए यहाँ पर ट्रेनिंग दिए जाने की व्यवस्था है। इन सब का लाभ उठाते हुए आप कोई ना कोई हुनर अवश्य सीखें, जिससे कि जेलों से बाहर जाकर आप खुद का रोजगार शुरू कर सके और अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। इस कार्यक्रम के दौरान डीआईजी मुख्यालय ए के सिंह, डीआईजी सुभाष शाक्य, वरिष्ठ जेल अधीक्षक आशीष तिवारी, जेलर राजेंद्र सिंह सहित अन्य कारागार कर्मचारी भी उपस्थित रहे। खबरों में फिलहाल बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम जानकारी के लिए देखते रहिए TV24। नमस्कार।